चलो जी, अब बात है Mutual Fund का चार्ट फॉर्मूले। Mutual Fund में बेसिकली क्या था, अगर बात करूँ Mutual Fund की तो सर उसमें एक एनएवी कैलकुलेशन का था। यस, एनएवी कैलकुलेशन में एंट्री लोड, एग्जिट लोड, ये दो तीन चीज़ें थी। उसके बाद रिटर्न कैलकुलेशन का था, रिटर्न, होल्डिंग पीरियड रिटर्न और एनुअल रिटर्न निकालते थे। उसके बाद परफॉर्मेंस इवेल्युएशन था, Jensen alpha, alpha, Jensen alpha, Sharpe ratio, वो काम कर, तो थोड़ा थोड़ा है, कुछ स्पेशल है नहीं। अगर मैं बात करूं इस क्वेश्चन में, सॉरी, एक तो था एनएवी कैलकुलेशन, ठीक है जी, एनएवी कैलकुलेशन। एनएवी कैसे निकालते थे, कुछ था नहीं Mutual Fund में, एसेट्स, और एसेट्स में बेसिकली पैसा कहाँ लगा रहता है, शेयर्स में। तो एसेट्स माइनस लायबिलिटी और जो भी आए divided by number of units करोगे तो एनएवी है। अब यार दो टाइप के लोड दिया रहता है। अगर एक बात मैंने आपसे ये कहा था सर, ओपन एंडेड और क्लोज्ड एंडेड भी Mutual Fund होते, वो अब हमारे काम की चीज नहीं है, काम की बात करेंगे। अगर Mutual Fund यूनिट्स बेचेगा तो और ज्यादा में बेचेगा, बेचेगा मतलब सर आप एंट्री लोगे तो एंट्री लोड क्या होगा, बेचते समय ऐड हो जाएगा। बेचेगा Mutual Fund बेचेगा तो और ज्यादा में बेचेगा, उसको बोलते हैं एंट्री लोड या उसको बोलते हैं फ्रंट एंड लोड। अच्छा, और जो एनएवी में प्लस करके निकालते उसको बोलते हैं पब्लिक ऑफरिंग प्राइस। बस आपको ये याद रखना, पब्लिक ऑफरिंग प्राइस पीओपी बोलते। सर दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है एग्जिट लोड। सर ये क्या होता है एग्जिट लोड, भाई आप यूनिट होल्डर हो, आपको हम हमारा पैसा वापस चाहिए और आप यूनिट वापस कर रहे हो, अच्छा आप बाहर निकल रहे हो, एग्जिट हो रहे हो, तो अगर मैं वापस आपसे खरीदूंगा तो कम में खरीदूंगा, मतलब उसमें से क्या माइनस करोगे, एग्जिट लोड माइनस कर दोगे, इसको बैक एंड लोड भी बोलते हैं। और एक फॉर्मूला आता कभी कभी एक्सपेंसेस रेशो, एक क्वेश्चन में आया था एक्सपेंसेस रेशो, और एक्सपेंसेस रेशो का formula expenses per unit divided by NAV. इससे क्या पता लगता है, इससे ये पता लगता है यार कौन सा Mutual Fund कितना खर्चा करता है पर यूनिट बेसिस पे। तो दूसरा क्या है, दूसरा रिटर्न कैलकुलेशन। अब रिटर्न कैलकुलेशन में एक बात है कि Mutual Fund टॉपिक में हमेशा हम होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकालते हैं। होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकालने के लिए मुझे फॉर्मूला आपको कुछ करवाने की जरूरत नहीं है, आपको पता है holding period return, change in NAV और, और Mutual Fund को इनकम कहाँ से होगी, जिस कंपनी में पैसा लगाया है Mutual Fund ने उससे डिविडेंड मिलेगा और वो जो डिविडेंड मिलेगा हम बांट देंगे, तो डिविडेंड इनकम। और जिस कंपनी में शेयर पैसा लगाया है उस कंपनी के शेयर्स को बेच के जो कैपिटल गेन मिलेगा वो भी Mutual Fund यूनिट होल्डर को बांट देंगे।
Divided by beginning NAV into hundred, तो ये क्या जाएगा, होल्डिंग पीरियड रिटर्न। ठीक है, सिंपल है। पर हमेशा हम एनुअलाइज रिटर्न निकालेंगे, और एनुअलाइज रिटर्न कैसे निकलता, होल्डिंग पीरियड रिटर्न जितने पीरियड तक होल्ड किया था इंटू ट्वेल्व करेंगे तो एनुअलाइज रिटर्न निकल जाएगा, सिंपल है। ठीक है सर। एक आता है, इसमें फॉर्मूले ज्यादा है ही नहीं, पूरा कॉन्सेप्चुअल सर। और क्या आता है, एक आता है इंडिफरेंस रिटर्न, ये इंपॉर्टेंट है, इंडिफरेंस रिटर्न। इंडिफरेंस रिटर्न होता क्या था सर, ये बता दो। इंडिफरेंस रिटर्न में, इंडिफरेंस रिटर्न में एक इक्विटी में पैसा लगाना है और एक Mutual Fund में पैसा लगाना है। इक्विटी में पैसा लगाए खुद से डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, या Mutual Fund के थ्रू पैसा लगाए, Mutual Fund को हम पैसे देंगे और Mutual Fund इक्विटी में लगाएगा। तो हमारा ये कहना है कि यार इक्विटी से अगर हमारा 16% की रिटर्न हो रही है तो Mutual Fund से भी 16 की तो रिटर्न होना चाहिए। आखिर Mutual Fund कितना कमाए, Mutual Fund कितना कमाए कि हमारा रिटर्न बराबर हो जाए, बस यही क्वेश्चन था। तो यहाँ किसका रिटर्न निकालना, यहाँ निकालना हमको Mutual Fund कितना कमाए, और यहाँ किसका रिटर्न, इक्विटी का रिटर्न। हाँ सर, इक्विटी का रिटर्न इतना, इक्विटी इतना हमको चाहिए। वन माइनस Mutual Fund को पैसा देते हैं हम तो इनिशियल एक्सपेंसेस होगा, तो वो इनिशियल एक्सपेंसेस कट जाएगा और हर साल के रिकरिंग एक्सपेंसेस माइनस हो जाएगा, प्लस हो जाएगी। हालाँकि मैं कॉन्सेप्ट के साथ ढंग से समझा चुका। ठीक है सर। तो, तो Mutual Fund में बेसिकली जो हमको करना था, एक एनएवी कैलकुलेशन था, एक रिटर्न कैलकुलेशन। ठीक है। इसके अलावा क्या था सर, इसके अलावा हेज फंड था। हेज फंड क्या होता, तो हेज फंड का मैंने बताया था कि Mutual Fund में सभी पब्लिक इन्वॉल्व होती है, हेज फंड कुछ लोगों से ही हम पैसे लेकर, अ, कहीं इन्वेस्टमेंट का सोचते हैं, सेलेक्ट मतलब बड़े पूंजीपति लोगों से पैसे लिए जाते हैं। मैं सीए हूं और मैं सेलेक्टेड 10 लोगों से पैसा लेकर आपका फंड मैनेज करूंगा। तो बदले में, बदले में बहुत सारी चीजें थी इस पे, पर आता एक ही क्वेश्चन है, वह है फीस कैलकुलेशन के लिए। और दो टाइप की फीस होती है, कौन-कौन सी फीस कैलकुलेशन होता था इसमें, एक होता था बेसिक फीस, जितने का भी उन्होंने पोर्टफोलियो दिया उसका कुछ परसेंटेज दिया रहेगा, वो तो चाहे आप उसको बढ़ाओ चाहे पोर्टफोलियो कम कर दो, वो पोर्टफोलियो पर उस एसेट पर आपको इतना एक परसेंट देना पड़ेगा, वो परसेंटेज दिया रहेगा। दूसरा क्या होता, दूसरा होता है इंसेंटिव, इंसेंटिव फीस। और इंसेंटिव फीस में ऐसा लिखा रहता, लिखा रहेगा कि जो पिछले दिनों में जो मैक्सिमम वैल्यू गया, अगर उससे ऊपर वैल्यू हो गया तो उस जितना एक्स्ट्रा आपने बढ़ाया ना उसका आपको इंसेंटिव मिलेगा। बढ़ाया तो मिलेगा, नहीं बढ़ाया तो नहीं मिलेगा। This is incentive. इसका एक क्वेश्चन है, प्लीज देखकर चले जाना, पता नहीं मुझे क्यों लगता है कि हो सकता आ जाए।
उसके बाद परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन कुछ था नहीं उसमें, मतलब हम ये चेक करते थे कि कौन सा Mutual Fund बेस्ट है। यार हमको तो पैसा लगाना है, एक में लगा है कि बहुत सारे में लगा है। तो इसमें सर शार्प रेशियो था, ट्रेनर रेशियो था और जेंसन अल्फा। शार्प रेशियो में excess return divided by standard Treynor ratio में एक्सेस रिटर्न, मतलब ये सर ये टोटल रिस्क को बेस लेता है और ये किसको सर, ये सिस्टमैटिक रिस्क को बेस लेता है, सिस्टमैटिक रिस्क, ठीक है। और अल्फा आरपी माइनस के ये समझा चुका हूं आपको। और जिसका शार्प रेशियो अच्छा है उसको हम फर्स्ट रैंक देते हैं, जिसका शार्प रेशियो कम उसको कम रैंक देते हैं। इस तरह से हम काम करते हैं। तो ये जो तीन टॉपिक है ये जनरली इनका पक्का पक्का यहीं से क्वेश्चन आए, इधर से क्वेश्चन नहीं आते। It means तीन टॉपिक आपको करना है, एनएवी कैलकुलेशन करना है, रिटर्न कैलकुलेशन करना और परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन करना, ठीक है। इसके अलावा ये दो टॉपिक है जो पूछा जाता है, एक फार्मा मॉडल नेट सेलेक्टिविटी और एक tracking error. Sir Fama net selectivity में क्या होता था? कुछ नहीं है भाई, ये सिंपल है। फार्मा नेट सेलेक्टिविटी में हम कहते हैं कि अल्फा निकालने का फॉर्मूला क्या था? सर अल्फा निकालने का फॉर्मूला था आरपी माइनस के, और के किससे निकालते थे? सिक्योरिटी मार्केट लाइन। ये आपको पता है सिक्योरिटी मार्केट लाइन क्या होता है। फिर हम कहते थे कि नहीं यार ऐसे ऐसे ये चीजें गलत है, इस पर इस पर इस पर पोर्टफोलियो मैनेजर ने अपना स्किल यूज नहीं की, स्किल की वजह से जो होगा उसका बोले स्किल के due to skill of manager, बोले आरपी तो रहेगा लेकिन यहाँ कैपिटल मार्केट लाइन डाल देना, मतलब रिटर्न कौन सी जो कैपिटल मार्केट लाइन से आई है उसको कहा जाता है कि return due to skill of manager. Manager ने स्किल यूज करके ये कमाया। और सर सीएमएल का इक्वेशन क्या था ये तो आपको पता होगा, RF plus RM minus RF, standard deviation of market और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो। मतलब हम यहाँ टोटल रिस्क की बात करते हैं, यस, यहाँ स्किल यूज किया और सर और एक्स्ट्रा कमाया, मतलब इससे भी इसमें मान लो, सुन लो सुन लो बेटे, सर मान लो इसमें आया पंद्रह पांच परसेंट, ठीक है, और इसमें डिफरेंस आया दो परसेंट, तो टोटल एक्स्ट्रा कमाया है पांच, पर एक्चुअल में अपना स्किल यूज के टू ही परसेंट कमाया है, जो एक्स्ट्रा थ्री परसेंट कमा रहा है ना, एक्स्ट्रा थ्री परसेंट वो अनसिस्टमेटिक रिस्क की वजह से कमा, मतलब C M L minus S M L कर लेना। इसका वीडियो डाला हुआ है यूट्यूब में, प्लीज देख लेना।
सर और एक कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट था ट्रैकिंग एरर। ट्रैकिंग एरर में क्या होता था? ट्रैकिंग एरर में पोर्टफोलियो मैनेजर ने जो कमाया है उसका रिटर्न और एक बेंचमार्क रिटर्न, बेंचमार्क रिटर्न यार इतना कमा पंद्रह, बेंचमार्क रिटर्न मतलब, मतलब सर दस कमाना चाहिए था और कमाया कितना, बारह कमाया, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो है उसको बोलते हैं एक्टिव रिटर्न टू परसेंट। तो इस तरह से हम डिफरेंस एक दो तीन चार पांच साल होगा तो इस तरह से हम डिफरेंस निकालते थे, इसको बोलते थे एक्टिव रिटर्न। और इसका क्या निकालते थे हम, स्टैंडर्ड डेविएशन, इसका स्टैंडर्ड डेविएशन। अच्छा सर, वैसे ऑब्जेक्टिव क्या है sir? Standard deviation x minus x bar square, मतलब ये एक्टिव रिटर्न है, डिवाइडेड बाय एन होना चाहिए, फॉर्मूले में एन माइनस वन लिखा हुआ, ठीक है, इसी को आप ट्रैकिंग एरर बोलते हैं। सर इससे हम क्या निकालना चाहते हैं? हम ये निकालना चाहते हैं कि भगवान कहीं ज्यादा डेविएशन तो नहीं है, सोच के बताना। अगर ज्यादा डेविएशन है, ज्यादा डेविएशन है, मतलब ज्यादा डेविएशन कब आएगा? ज्यादा सोच के देखना बेटे, वैसे यहाँ कॉन्सेप्ट समझाने का टाइम नहीं है। दो तीन दो तीन दो तीन इस तरह से दिया है, एक्सेस जो एक्स्ट्रा रिटर्न है ना, एक्टिव रिटर्न कभी दो परसेंट फिर तीन परसेंट फिर दो परसेंट फिर तीन परसेंट, तो सर डेविएशन बहुत कम आएगा। यस, तो हम कहेंगे ठीक है यार, लेकिन, लेकिन कभी टू आ गया, कभी टेन आ गया, कभी ट्वेंटी आ गया, फिर टू आया, फिर थ्री, it means यार जो बीच बीच में कमाया है ना एक्टिव, वो तो तुक्के से कमाया है, बस वही निकालने की, ज्यादा डेविएशन मतलब ज्यादा एरर है, तुक्के से कमाया है, वही चीज है। अभी यहाँ कॉन्सेप्ट समझा नहीं सकता, तो वही ट्रैकिंग एरर निकालेंगे और एक इंफॉर्मेशन रेशियो निकालते हैं। इंफॉर्मेशन रेशियो पूछ सकता है सर ये क्या है, जो बोले एवरेज एक्टिव रिटर्न निकलेगा डिवाइडेड बाय, सर ये शार्प रेशियो जैसा है ना, excess, excess return divided by standard deviation, yes, और हायर is better है ना यार, रिस्क के पीछे कितना एक्स्ट्रा रिटर्न, यस सर। तो ऐसा है कि इन फॉर्मूले का तभी मदद मिलेगी जब आपको ये कॉन्सेप्ट पता हो, नहीं तो समझ में नहीं आए। ठीक है, Mutual Fund खत्म। Yes sir.